हेलो बच्चों बच्चों आज हम लोग हिंदी में पढ़ेंगे कैसा या कितना विशेषण। बच्चों सबसे पहले हम विशेषण की परिभाषा पढ़ेंगे। परिभाषा, जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम के बारे में विशेष जानकारी दे उन्हें विशेषण कहते हैं। बच्चों जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम के बारे में विशेष जानकारी दे उन्हें विशेषण कहते हैं। बच्चों ये था विशेषण की परिभाषा। बच्चों अब हम विशेषण को चित्रों के माध्यम से समझेंगे। चलिए बच्चों देखते हैं इस पहले चित्र को। ये पहला चित्र किसका है बच्चों? पहला चित्र है तोता का। बच्चों तोता का रंग कैसा है? तोता का रंग हरा है, हरा तोता। बच्चों हरा शब्द तोता की विशेषता बता रहा है, इसलिए हरा क्या हुआ? विशेषण हुआ। चलिए बच्चों देखते हैं इस दूसरे चित्र को। ये दूसरा चित्र किसका है बच्चों? दूसरा चित्र है फल का। फल कैसे हैं बच्चों? फल मीठे हैं, मीठे फल। बच्चों मीठे शब्द फल की विशेषता बता रहा है, इसलिए मीठे शब्द क्या हुआ बच्चों? विशेषण हुआ। चलिए बच्चों देखते हैं इस तीसरे चित्र को। ये तीसरा चित्र किसका है बच्चों? तीसरा चित्र है गुब्बारे का। गुब्बारे कितने हैं बच्चों? गुब्बारे हैं चार। चार गुब्बारे। चार शब्द गुब्बारे की विशेषता बता रहा है, इसलिए चार शब्द क्या हुआ बच्चों? विशेषण हुआ। चलिए बच्चों देखते हैं अगले चित्र को। ये अगला चित्र किसका है बच्चों? अगला चित्र है लड़का का। लड़का कैसा है बच्चों? लड़का मोटा है, मोटा लड़का। मोटा शब्द बच्चों लड़का की विशेषता बता रहा है, इसलिए मोटा शब्द विशेषण हुआ। चलिए बच्चों देखते हैं अगले चित्र को। ये अगला चित्र किसका है? अगला चित्र है तितली का। तितली कैसी है बच्चों? तितली सुंदर है। सुंदर शब्द तितली की विशेषता बता रहा है, इसलिए सुंदर शब्द क्या हुआ बच्चों? विशेषण हुआ। चलिए बच्चों देखते हैं अगले चित्र को। ये अगला चित्र किसका है बच्चों? अगला चित्र है फूल का। फूल कैसे हैं बच्चों? फूल रंग बिरंगे हैं। रंग बिरंगे शब्द फूल की विशेषता बता रहा है, इसलिए रंग बिरंगे शब्द क्या हुआ बच्चों? विशेषण हुआ। चलिए बच्चों देखते हैं अगले चित्र को। अगला चित्र किसका है बच्चों? अगला चित्र है रेल का। रेल कैसी है बच्चों? रेल लंबी है, लंबी रेल। लंबी शब्द रेल की विशेषता बता रहा है, इसलिए लंबी शब्द क्या हुआ? विशेषण हुआ। चलिए बच्चों देखते हैं अगले चित्र को। ये अगला चित्र किसका है बच्चों? अगला चित्र है भिंडी का। भिंडी कैसी है बच्चों? भिंडी हरी है, हरी भिंडी। हरी शब्द भिंडी की विशेषता बता रहा है, इसलिए हरी शब्द क्या हुआ बच्चों? विशेषण हुआ।
चलिए बच्चों देखते हैं अगले चित्र को। ये अगला चित्र किसका है बच्चों? अगला चित्र है चाय का। चाय कैसी है बच्चों? चाय गर्म है, गर्म चाय। गर्म शब्द चाय की विशेषता बता रहा है, इसलिए गर्म शब्द क्या हुआ बच्चों? विशेषण हुआ। बच्चों, आज मैंने आपको विशेषण को समझाया है। आप लोग भी विशेषण को अच्छी तरीके से पढ़ेंगे और समझने का प्रयास करेंगे।